जिस ताकत से लिबनान का हिजबुला गाजा में हमास को बचाने के लिए कूदा था उसको इस बात का तनिक भी अंदाजा नहीं था कि जिस आग से वो हमास को बचाने में लगा हुआ है वही आग उसके घर तक पहुँच जाएगी जी हाँ हम बात कर रहें IDF के उन हमलों की जिस ने पूरा लिबनान दहल उठा पहले पेजर धमाके उसके बाद वौकी तौकी और फिर लिबनान में एक के बाद एक हिजबुला के कमांडरों के विकेट गिरते गए इन सभी हमलों में हिजबुला को हिला कर रख दिया इससे पहले कि हिजबुला इन हमलों से समल पाता उससे पहले ही इस्राइली सेना ने हिजबुला के उपर एक और हमला कर दिया दरसल IDF ने लेबनान की राजदानी बेरूत के उपनगरीय इलाके में कई हमले की हिए रिपोर्ट के मताबिक IDF ने अल हदात और अल लेला की इलाके में रात में करीब एक बज़े कई हवाई हमले किये IDF ने अल लयाल की, अल कफात, शुएफात, बुर्ज, अल बर्जने और अल हदात को विशेश टार्गेट किया इससे पहले IDF ने बेरूत के आसपास के इलाकों में रह रहे लोगों के लिए एक संदेश जारी किया था जिसमें उसने लोगों से अपने अपने घरों को खाली करने सुरक्षित जगे पर जाने के लिए कहा था PM नितन्याहों ने भी IDF के इसी मैसेश को दोराया IDF ने अपने बयान में कहा था कि हिजबुला ने आम लोगों के घरों में रॉकेट और मिसाइल को छुपाया हुआ है जिसे खत्म करना इसराइल के लिए जरूरी है हलाकि हिजबुला ने IDF के इन आरोपों को जूटा बताया था हलाकि हिजबुला के हत्यारों को नश्ट करने के लिए IDF ने डाहिये डॉक्ट्रीन लागू कर दिया है जो 2006 में हुए इसराइल हिजबुला यूद के बाद से ठंडे बस्ते में था आपको बता दे कि डाहिये डॉक्ट्रीन IDF का एक ऐसा नियम है जिससे वो बड़े पहमाने पर नागरिक ठिकानों को तबाह कर सकती है जिससे हिजबुला पर दबाव बनाया जा सकी हलाकि IDF के इन आरोपो को लेकर लिबनानी न्यूज अजंसी अलमयादीन ने दावा किया कि जिन इलाकों पर IDF ले हमला किया था उन इलाकों में किसी तरह की हिजबुला या कोई से निगतिविदी नहीं देखी गी अलमयादीन का कहना है कि ये सारे नागरिक और रिहाशी इमारते थी जिन पर इसरायल ने हमला किया था अलमयादीन के मताबिक जहां हमला हुआ था वहां घांडौर फैक्टरी थी जो फूड इंडस्ट्री में कारोबार करती है वहीं दूसरी तरफ जब आईडियफ हिजबुल्ला को दहला रहे थी तो उसी दोरान हिजबुल्ला के लड़ाके भी इसरायल पर कावड़ कोड़ बंबारी कर रहे थे हिजबुल्ला ने कीरियत अता सेटल्मेंट पर फादी एक रॉकेट का पूरा एक जथा फायर किया इसके बाद तबराय शहर में भी हिजबुल्ला ने रॉकेटों के दो अलग जथे फायर की और इसके बाद शाम होते होते हिजबुल्ला ने इलानिया सेटल्मेंट पर भी फादी एक रॉकेट बरसाए हिजबुल्ला का कहना है कि उसने लेबनान बॉर्डर कर पर करीब बैयाट बलीडा सेन ये चौकी पर भी दंबारी की लेका पर भी गज्वल्मेंट बेपनिन्या विस ओसेए बलीडास k का तो K खर होते हिए पर देसे हिए वायश कई ओंक शर जा जब ये से